आइरलेंड को फ्लावर समझे थे क्या? वो फ्लावर नहीं फायर निकला 225 रंस बनाने के बावजूद भी इंडिया को मैच में सांस नहीं आई और वो आइरलेंड से सिरफ 4 रंस से जीता गाए किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा डाट आइरलेंड इंडियन बोलर्स को इतनी बूरी तरह दोएगा वो तो यार शुकर बनाओ हुद्डा और संजूगा जिनके कारण इंडिया 225 रंस का इतना बड़ा टोटल बना पाया यार ये बंदा दीपक हुद्डा जब से इंडिया के लिए खेल रहा है कंसिस्टेंट परफॉर्म कर रहा है उसने इस मैच में मारी जबरदस सेंचरी सिरफ 57 बॉल्स पर 104 रंस बनाए संजू ने भी ओपनिंग में दिखाया कमाल और 42 बॉल्स पर बनाए ताबड तोट 77 रंस यार अक्षर पटेल के लावा सारे बोलर्स पहुत बुरी तरह पिटा यार भुवनेश्मर ने भी सिरफ मैच का 18 ओवर ही जबरदस डाला जिसमें उसने 7 रंद देकर एक विकट ली वरना बाकी 3 ओवर्स में भुवी भी बुरी तरह पिटा यार भाई इससे पहले भी इंडिया ने काफी क्लोज मैचे जीते हैं पर इतना क्लोज कॉंटेस्ट आइरलेंड से तो नहीं एक्सपेक्ट किया था यार सही में आइरलेंड की रिस्पेक्ट बढ़ गई है मेरे दिल इतना छोटा नेशन होने के बाद भी इतने कम वक्त में आइरलेंड ने अपना लेवल बढ़ा दिया है बॉस इन दी एंड कॉंगराट टू हार्दिक पांडिया फोर हिस फर्स सीरीज विन अज इन इंडियन काप्टन अब आलज छोड़ो और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर डालो वरना वीडियो बनाने की मोटिवेशन नहीं मिल